Hello guys, welcome back to my channel solution by me Shipra. और मैं हूं शिप्रा। आज मैं बताऊंगी आपको कि घर पे कैसे आप body wash और hair wash दोनों एक साथ बना सकते हैं और एक बनाना है उससे आप body wash भी कर सकते हैं और hair wash भी कर सकते हैं।
एक ही आप
ये इसको कैसे बनाना है ये पूरी वीडियो आप देखिएगा, उसमें लास्ट में मैंने बताया है कि इसको लगाना, इसको यूज़ करना बहुत आसान है, इसको बनाना भी बहुत आसान है। तो आप इस वीडियो को पूरी देखिएगा, वहाँ पर मैंने आपको बताया है कि इसको कैसे बनाना है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और हाँ गाइस, देख लीजिए आपका सब्सक्राइब बटन अगर रेड है तो प्लीज़ उसको टच करके ग्रे कर दीजिए, और अगर ग्रे है तो उसके लिए thank you. चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
इस तरह से आपको green tea का तीन से चार पैकेट लेना है। जो green tea body wash होता है वो आपकी स्किन को मॉइस्चराइज तो करता ही, साथ ही साथ आपकी स्किन को हेल्दी भी बनाता है। और जो आपका hair wash बनता है तो green tea hair wash आपके हेयर को प्रमोट करता है ग्रोथ के लिए, और आपके बालों से जितनी भी स्कैल्प में आपके डैंड्रफ होती है उसको कम करता है। इस तरह से मैंने green tea का पैकेट निकाल उसको निकाल दिया है और ये चार पैकेट मैंने लिए। जितना मैं शैम्पू या body wash बना रही हूँ उसके लिए मुझे चार पैकेट चाहिए, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक पैन लिया है, पैन में मैं पानी लूँगी, मैं दो कप पानी लूँगी। दो कप पानी लेने के बाद गैस को ऑन करना है। जब ये पानी गर्म होने लगेगा तब इसमें green tea के पैकेट को डालना है। पानी गर्म हो गया है, मैं इसमें green tea पैकेट को डाल दूंगी। इसको तब तक बॉईल करना जब तक पानी आपका एक कप ना बच जाए, तब तक आपको लो फ्लेम पे इसको बॉईल करना है। Green tea shampoo से आपके स्कैल्प जो होते हैं वो हेल्दी होता है और आपके हेयर फॉल को भी कम करता है, प्रिवेंट करता है और हेयर ग्रोथ को भी बढ़ाता है आपकी। ये आपकी स्किन से एजिंग को भी कम करता है, जैसे बॉडी एजिंग जो ये प्रीमेच्योर एजिंग आने लगती है उसको भी कम करता है, स्किन को प्रोटेक्ट करता है, प्रोटेक्टर, स्किन प्रोटेक्टर की तरह भी ये काम करता है। तो इस तरह से देख सकते हैं पानी भी बॉयल हो चुका है, मैं इसको छान लूँगी। इस तरीके से आपको पानी इसका निकाल लेना है। ये जब ठंडा हो जाएगा तब इसके बाद आगे का प्रोसीजर करना है। तो इसको मैं एक बाउल में निकाल दे रही हूँ ठंडा होने के लिए।
पानी ठंडा हो गया है, इसमें मैं एक चम्मच बादाम का तेल डालूँगी। अगर आपके पास बादाम का तेल नहीं है तो आप कोकोनट ऑयल भी डाल सकते हैं। इसके बाद मैं बेबी वॉश डालूँगी। बेबी वॉश आप कोई सा भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इसका दो से तीन चम्मच मैं बेबी वॉश इसमें डालूँगी। बेबी वॉश में कोई केमिकल नहीं होता, कोई पैराबेन नहीं होता, इस वजह से मैं बेबी वॉश यूज़ करती हूँ। इस तरह से तीन चम्मच आपको बेबी वॉश डालना है। इसके बाद मैं एलोवेरा जेल डालूँगी दो चम्मच। अगर आपको थोड़ा थिक रखना है तो आप तीन चम्मच भी डाल सकते हैं एलोवेरा जेल। इन सबको अच्छे से मिक्स करना है। अगर आपके पास कोई एसेंशियल ऑयल हो वो भी आप डाल सकते हैं। इस तरह से अच्छे से इसको मिक्स करके आप एक डिब्बे में इसको भर सकते हैं। इस तरह से आपका hair wash और body wash दोनों बन करके तैयार हो जाएगा। जो body wash इसका होता है, इसकी स्मेल इतनी रिफ्रेशिंग होती है कि आपका जो जब आप नहाते हैं तो आपका माइंड एकदम से फ्रेश रहता है। स्किन को क्लीन भी करता है और आपके उसको प्योरीफाई भी करता है। तो इस तरह से आप एक डिब्बे में इस तरह भर करके आप फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। बाकी आप रूम टेम्परेचर पे आपका ये तीन से चार दिन चल सकता है, बट आप इसको ज़्यादा बनाते हैं तो आप इसको फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। Guys, agar apko meri video पसंद आ रही है तो प्लीज़ इसको लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिएगा। Thank you.